आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies a nature's treasure में आपका स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे age related disorders के लिए। क्या होता है कि जैसे जैसे हमारी एजिंग होती है, हमारे शरीर की इम्यूनिटी कम हो जाती है और विभिन्न प्रकार के रोग हमें घेर लेते हैं। आज हम एक फलदार वृक्ष की बात करेंगे और इसके कितने सुंदर वाइटिश आप फूल देख पा रहे होंगे। यह विभिन्न प्रकार के एज रिलेटेड डिसऑर्डर्स का तो मैं कहूँ रामबाण इलाज है। क्या होता है कि जैसे जैसे हमारी इम्यूनिटी कम होती है, बहुत सारे रोग की चपेट में हम आ जाते हैं। यह प्लांट diabetes के लिए, मोटापे के लिए, ब्लड प्रेशर के लिए समस्याएं हो जाती हैं, कार्डियक डिसऑर्डर्स हो जाते हैं और एजिंग के बाद क्या होता है कि मेमोरी लॉस भी बहुत कॉमन समस्या है या और ट्यूमर की समस्या हो जाती है। ऐसी अगर कोई समस्याएं हो गई हैं तो इस प्लांट का फल, इस प्लांट के फूल, इस प्लांट की छाल, इस प्लांट की stem सभी काम में आते हैं। इसको आड़ू के नाम से जाना जाता है। Prunus persica Rosaceae family का है। इसके अंदर जो एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं वो flavonoid, polyphenolic compound, lutein, beta carotene, violaxanthin, kaempferol, thiamine, vitamin C और विभिन्न प्रकार के macro और micro minerals जैसे कि potassium, calcium, magnesium, iron, copper, zinc, manganese, cobalt आदि पाए जाते हैं। मित्रों, यह जो fruitish plant आप देख रहे हैं, इसके पिंकिश वाइट जो फ्लावर्स हैं, इनकी लैक्सेटिव प्रॉपर्टी होती है। इसका जो फ्रूट होता है, फ्रूट के अंदर जो गुठली होती है उसका तेल निकाला जाता है, जो हेयर संबंधित कोई भी समस्या हो उसको आसानी से निराकरण करता है, चाहे बाल झड़ने की समस्या हो या बाल सफ़ेद होने की समस्या हो या बाल जल्दी जल्दी आपके ग्रे हो रहे हों और बालों की जो डेंसिटी है वो धीरे धीरे कम हो जाती है। अगर मैं कहूँ इंद्रलुप्त की समस्या भी अगर हो गई है तो इसका तेल आसानी से उसका निराकरण करता है। इसके जो फल होता है, सीज़न में आप पेट भर के एक या दो बार खा लीजिए। किसी भी प्रकार का पेट में अगर कीड़ा है, वर्म है, राउंड वर्म, टेप वर्म, किसी भी तरह का है, उसको निकाल देता है। पेट की समस्या का भी निराकरण करता है। इसका फल खाएंगे तो आप बहुत अच्छा कार्य करेगा। और अगर बुखार की समस्या हो गई है तो भी आप क्या कर सकते हैं, इसके पत्र का फांट बनाकर सेवन कर सकते हैं। इसकी जो छाल आप देख रहे हैं, इसकी छाल का आप महीन पाउडर बना लीजिए और कहीं घाव हो गया है और उससे ब्लीडिंग हो रही है, ब्लीडिंग रुक नहीं रही है, तो आप उस पर लगा दीजिए। स्टिप्टिक का कार्य भी करता है। स्टिप्टिक का मतलब होता है जो घाव को बहने वाले ब्लड को रोकता है। वंडरफुल स्टिप्टिक का कार्य करता है। इसकी बार्क का आप डिकॉक्शन बनाएंगे तो होने वाली ब्रोंकाइटिस की समस्या है या सांस लेने में दिक्कत आती हो या अस्थमा की समस्या हो या फिर रेस्पिरेटरी ट्रैक में कोई इन्फेक्शन भी अगर होगा तो इसका डिकॉक्शन आसानी से निराकरण करता है। इसके साथ साथ इसका जो डिकॉक्शन होता है वो सेडेटिव प्रॉपर्टी होती है। सेडेटिव का मतलब होता है जो हमारे मानसिक तनाव को कम करता हो, माइंड को रिलैक्स और कूल रखता हो, वो सेडेटिव प्रॉपर्टीज़ होती हैं। इंसोमनिया की समस्या, जो नींद ना आने की समस्या होती है, उसको भी इसकी बार्क का डिकॉक्शन आसानी से ऐसी समस्याओं को दूर करता है। बहुत अच्छा ये कार्य करता है। इसमें स्वाद अनुसार आप शहद मिला लेंगे तो बहुत अच्छा होगा। इस प्रकार से आपने जो ये जाना कि आड़ू खाइए और किसी भी प्रकार के Fever, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स, पेट में होने वाले कीड़े, hypertension की समस्या हो या Obesity की समस्या हो या Cardiac Disorders हों या Tumor की समस्या हो, सभी में बहुत अच्छा ये कार्य करता है। जानकारी आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और आपके क्षेत्र में इस प्लांट को किस नाम से जाना जाता है ये भी हमें ज़रूर लिख के बताइए। इंडिया के अंदर 200 से ज़्यादा स्पीसीज़ सब ट्रॉपिकल और टेम्परेट क्लाइमेट के अंदर कल्टीवेट की जाती हैं। आपके क्षेत्र में किस नाम से इसको पुकारा जाता है ज़रूर लिख के हमें बताइए। इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। आप सभी का धन्यवाद। प्रणाम, नमस्कार।